हाथरस के सिकंदरा राऊ में सुबह चार बजे मोहल्ला गौसगंज में कूड़ा डालकर वापस लौट रहे चौबीस वर्षीय युवक की बिजली का करंट लगने से मौके पर ही मौत हो गई। वहीं युवक की मौत से मोहल्ले में मातम छा गया। आपको बता दें कि मोहल्ला निवासी राम अवतार के चौबीस वर्षीय विवाहित पुत्र गौरव कुमार प्रतिदिन की तरह प्रायः चार बजे भैंसों का गोबर तसले में भरकर जी एस कॉलेज के पास बने घूर में डालकर वापस लौट रहा था। रास्ते में बिजली का पोल पड़ता है। गौरव को आभास नहीं था कि पोल में करंट आ रहा होगा। पास से गुजरते समय किसी तरह उसका स्पर्श पोल से हो गया, जिससे उसे तेज करंट लगा और वो पोल से चिपक गया। वहीं आसपास के लोगों ने उसे तुरंत कपड़े और लकड़ी से अलग किया, लेकिन करंट इतना तेज था कि युवक की मौके पर ही मौत हो गई। मौत की खबर फैलते ही भीड़ एकत्रित हो गई। मौके पर पहुंची पुलिस ने शव को पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया। उधर स्थानीय लोगों में इस घटना को लेकर बिजली विभाग के प्रति काफी रोष दिखाई दिया है। Bureau report, I P N.
Audio Jungle. Audio Jungle.